नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं big boutique और इस ब्लाउज क्लास का यह पांचवा वीडियो है, यानी भाग पाँच है। और आज की वीडियो में आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं। वीडियो छोटा है लेकिन बहुत सारी इम्पोर्टेंट बात है इसमें जो आपको सीखना ज़रूरी है। ये सीखने के बाद आपकी ब्लाउज की फिटिंग और उसकी परफेक्ट से रिलेटेड सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो आज आप लोग सीखेंगे ब्लाउज में बस्ट पॉइंट जो होता है, ब्रेस्ट पॉइंट, उसको निकालना कि उसको आप कैसे निकालेंगे परफेक्ट तरीके से, और वही निकालना बहुत ही ज़रूरी है। अगर उसको आपने निकालना सीख गया तो आपका ब्लाउज परफेक्ट बनना शुरू हो जाएगा, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बताया था, ठीक है। तो बस्ट पॉइंट क्या होता है ध्यान से देखिएगा। ये जो होता है यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, ये मापने का तरीका आपको समझना है, पूरे तरीके से समझ लेना है कि आप इसको कैसे मापेंगे, ठीक है। एक बात आपको और ध्यान रखना है कि वीडियो आप भगाकर मत देखिएगा, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक पेन और कॉपी लेकर बैठ जाइए। जो चीज़ मैं बताऊंगा आपको इसको लिख कर रख लेना है ताकि आपको बाद में कभी भी परेशानी नहीं आए, ठीक है। इस डमी के ऊपर मैं आपको समझाऊंगा, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में मेजरमेंट लेना सिखाया था डमी के ऊपर, सेम उसी तरीके से, और आपको इस चीज़ को पूरे बारीकी से समझना है। सबसे पहले चीज़ हम समझेंगे कि आपको मेजरमेंट लेना है वो कहाँ से लेना है। तो देखिए, जो भी महिला होती है उनकी जो बॉडी की स्ट्रक्चर होती है, जो उनका शरीर होता है, वो इस तरीके से बनावट होती है, और ये शोल्डर जो है ना, कंधी इस तरीके से स्लोप होता है, ठीक है। लेकिन बहुत सारे महिलाएं में ये चीज़ स्लोप में नहीं होता है, ये थोड़ा सा फ्लैट होता है, सीधा होता है, ऐसा यहाँ से सीधा होता है, तो उनमें शोल्डर उतरने की चांसेस कम होती है और उनका थोड़ा मेजरमेंट अलग तरीके से होती है। चाहे जो हेल्दी होती है, ज़्यादा मोटे होते हैं, उन लोग को भी इस जगह पे मांस भरा हुआ होता है तो ये भी ऊपर होता है, ठीक है, तो उनका भी थोड़ा अलग होता है। लेकिन 98% महिला की जो होती है बॉडी की स्लोप, या जेंट्स हो जो भी हो, इस तरीके से डाउन होता है, यहाँ से शुरू होता है, यहाँ से धीरे धीरे थोड़ा सा डाउन होते जाता है। अब इसमें आपको जो ये ज्वाइंट दिख रहा है, ये ज्वाइंट, यहाँ से हम बस्ट पॉइंट की मेजरमेंट करेंगे। तो महिला की जो बॉडी होती है उसमें भी आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे ऐसा समझ लेना है, यहाँ से और इस जगह से आपको जजमेंट लेना है उसमें, और यहाँ से आपको मेजरमेंट करना है। इसमें आपको बहुत अच्छे ढंग से समझ में आएगा कि कैसे आपको ब्रेस्ट पॉइंट निकालना है। दूसरा समझने वाली बात है कि ये जो ज्वाइंट दिख रहा है ना, ये दोनों साइड, ये ज्वाइंट, ये ज्वाइंट को भी ध्यान रखना है इसमें, और इसी के जजमेंट से आपको महिला की रियल बॉडी पे निकालना है।
समझाने के लिए मैं बता दूं कि अगर आप किसी महिला की ब्लाउज बना रहे हैं और वो मेजरमेंट के लिए आपको ब्लाउज दिए हैं और उनका वो ब्लाउज perfekt है, तो आप उस ब्लाउज से मेजरमेंट लेकर ब्लाउज बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको लहंगे की ब्लाउज बनाना है या दुल्हन की ब्लाउज बनाना है, वो perfekt बनाना है, या आप किसी जो आ, किसी महिला की ब्लाउज बना रहे हैं जो पहली बार ब्लाउज पहन रहे हैं, तो उनके लिए, इन सबों के लिए क्या होता है, आपको बॉडी से माप लेना पड़ता है, मेजरमेंट लेना पड़ता है। तो उसमें आपको ब्रेस्ट पॉइंट जो है ना खास ध्यान देना है कि आपको कहाँ पे आएगा, तभी आपका आर्म होल की फिटिंग, शोल्डर उतरने की और यहाँ पे जो ब्रेस्ट में फिटिंग वो perfekt आएगा, नहीं तो बाय the way नहीं आएगा। दूसरा चीज़ ध्यान देना है आपको कि ये जो ज्वाइंट आ रहा है ये यहाँ पे जो मेन ब्रेस्ट होगा, जहाँ पे मेन उभार होगा वहीं तक आपको मापना है, जहाँ पे सेंटर निकले वहाँ पे। हाँ, अब आपको समझना इस चीज़ को है कि जो कॉलर वाली ब्लाउज होती है उसकी अलग तरीके से मापना है, बोट नेक है उसकी अलग तरीके से मापना है, और जो नॉर्मल डीप नेक या नॉर्मल नेक की ब्लाउज होती है उसको अलग तरीके से मापना है। हम तीन कैटेगरी में तीनों अलग अलग आपको हम बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले हम बताएंगे आपको कॉलर वाले ब्लाउज की। कॉलर वाली जो ब्लाउज होती है उसकी नेक की जो चौड़ाई होती है वो यहीं से होती है, गर्दन में सटाकर होती है या तो इससे आधा इंच दूरी पे, ठीक है। जो हम आपको चौक के माध्यम से समझाने की कोशिश करेंगे। जैसे कि यहाँ हमारा कंधा है तो यहाँ पे इससे थोड़ा सा दूरी पे यहाँ पे, यहाँ से आपको मेजरमेंट लेना है, यहाँ तक कॉलर अटैच होता है तो यहीं से आपको ब्रेस्ट पॉइंट नापना है, क्योंकि cutting में भी आप यहीं से मापेंगे, जहाँ पे नेक एंड होता है वहीं पे, ठीक है। तो आपको यहाँ से मापना है ऐसा, देखिए यहाँ से ऐसा मापना है, और इसमें जो है आपको आ रहा है सवा नौ इंच यानी नौ पॉइंट पच्चीस, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आया perfekt ब्रेस्ट पॉइंट, ठीक है। ऐसे में लंबाई में चाहे वो कोई भी साइज हो, आप सब साइज में इसी तरीके से मापेंगे अगर कॉलर वाली ब्लाउज होगी तो। लेकिन आपका अगर यही बोट नेक है तो बोट नेक में जो होता है नॉर्मल नेक की जो चौड़ाई होती है वो आठ इंच होती है, आठ इंच से नौ इंच होती है, ऐसा मैं मापेंगे तो नौ इंच हम लगभग इसको मान लेते हैं, ठीक है। जो बोट नेक होती है, बोट नेक में क्या होता है कि जो ऐसा में होता है, ऐसे में डीप चार इंच होता है, चार इंच यहाँ तक आएगा, ठीक है। ऐसे यहाँ से मापेंगे ना यहाँ तो चार इंच आएगा, ये रहा चार इंच, और यहाँ से एक डेढ़ इंच नीचे जहाँ पे हमारा गर्दन आएगा, ताकि गर्दन में टाइट, यहाँ पे टाइट ना हो, ठीक है। तो बोट नेक यहाँ से लेके यहाँ तक आएगा, तो उसमें भी आपको क्या करना है, ये ज्वाइंट है जहाँ तक आपका आठ इंच आ रहा है यहाँ ऐसे में ये ज्वाइंट यहाँ पे आपको मापना है, और यहाँ से आपको यहाँ पे मापना है। इसमें कितना आ रहा है, नौ इंच में दो सूत कम पे, यानी समझ लीजिए इसको पौने नौ इंच, ठीक है, आठ पॉइंट पचहत्तर। तो यहाँ पे हमारा जो है ब्रेस्ट पॉइंट आ रहा है। साइज एक ही है, लेकिन देख लीजिए कॉलर वाले ब्लाउज में अलग मेजरमेंट आ गया और जो बोट नेक है उसमें मेजरमेंट आपका अलग हो गया, ठीक है। आगे आगे अभी समझते चलिएगा ध्यान से।
अब बात आती है जो डीप नेक होती है, यानी बैक की गला जो है आपको यहाँ से समझिए 9 इंच 10 इंच डीप होता है, और उसकी आप नेक जो कटिंग करते हैं वो 4 इंच या 5 इंच या साढ़े पाँच इंच कटिंग करते हैं। लेकिन वो फैलने के बाद, फैलने के बाद क्या होता है कि वो यहाँ से कटने के बाद और फैलने के बाद यहाँ पे आ जाता है। तो नॉर्मल 80% महिला की ब्लाउज जो देखेंगे आप पहनती है वो यहाँ से पहनती है, यहाँ और यहाँ से, ठीक है। जो ये ज्वाइंट दिया हुआ है डम्मी, वही सब समझ के बनाया जाता है कि कहाँ से आपको मेजरमेंट लेना है, कैसे मापना है। तो बॉडी पे आपको उसी तरीके से मापना है, यानी जो शोल्डर एंड होगा उससे आपको अढ़ाई इंच या पौने तीन, तीन इंच ऊपर, ठीक है, जितना आप शोल्डर की चौड़ाई रखते हैं समझिएगा उसी हिसाब से होता है। तो आपको यहीं से फिर नापना है, जो नॉर्मल नेक होता है या डीप नेक होता है उसको यहीं से मापना है, आपको यहीं से माप लेना है। तो इसमें भी कितना आएगा हमको, पौने नौ इंच ही आएगा। ध्यान से समझिएगा कितना आ रहा है, पौने नौ इंच, ठीक है। तो आपको इसमें भी यही आएगा और जो बोट नेक हुआ उसमें भी यही आएगा। लेकिन क्या होता है कि किसी किसी बोट नेक ब्लाउज में आप नेक की चौड़ाई और ज़्यादा रखते हैं तो उसमें आपको और थोड़ा दूर से मापना है। लेकिन एक चीज़ और होता है, पतली शोल्डर वाली ब्लाउज होती है, पतली शोल्डर जो होते हैं यहाँ पे आके अटक जाता है। कहाँ पे? यहाँ पे आके अटकता है, यहाँ पे आके अटकता है, जिसमें एकदम शोल्डर पतला होता है। तो आपको जहाँ पे शोल्डर आके अटकता है ना, वहीं से ब्रेस्ट पॉइंट निकालना है। तो इसमें कितना आया, साढ़े आठ इंच, ठीक है, पाव इंच और कम हो गया, साढ़े आठ इंच हो गया। तो आपको इसी के अकॉर्डिंग यहाँ से यहाँ तक की लंबाई लेना है। हाँ, इस हिसाब से आपको देखना है कि कैसे आप इसको कटिंग करेंगे। अब बात आती है दूसरा, यहाँ से यहाँ, ये भी आपको मापना है, ये जरूरी है। ये भी जो है सब महिलाएं में अलग-अलग तरीके से मेजरमेंट होता है, यानी सबका ये जो पॉइंट है ये अलग-अलग होता है, चेस्ट की चौड़ाई के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा हो सकता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आप इसको अगर सात इंच मापते हैं तो ये दस इंच आ जाएगा, बड़ा साइज में चालीस बयालीस पचास के साइज है तो उसमें दस इंच या ग्यारह इंच हो जाए, ऐसा भी नहीं होता है। पाव पाव इंच के ही डिफरेंस होता है, चाहे ऐसे में हो चाहे ऐसे में हो, ठीक है। तो अब हम मापेंगे कहाँ से, ये ज्वाइंट जो है और ये ज्वाइंट और जो मेन पॉइंट होगा वो, यानी ऐसे में हम यहाँ से माप लेंगे पौने नौ इंच, तो हम निशान लगाएंगे यहाँ पे पौने नौ इंच, ठीक है। और फिर इसी से यहाँ तक ऐसा मापेंगे हम, तो कितना आया, सात इंच। ये साइज कितना है, छत्तीस का साइज है, ध्यान रखिएगा। इसमें मेजरमेंट जो है पैंतीस है और ये साइज आएगा छत्तीस का। अब लूजिंग कितना देते हैं ये अलग टॉपिक है, मैं इसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। आगे आगे आपको सीखते जाना है। तो ये कितना आया, सात इंच आया। अब ये सात इंच कब रखना है, जब आपका फ्रंट में ओपन नहीं है तब। अगर फ्रंट में ओपन रखते हैं तो एक ऐसा हो जाता है, आपको चपक जाता है तो ऐसा आके बैठता है। तो इसमें आपको पाव इंच बढ़ा लेना है, ऐसा करके ऐसा माप आएगा, ठीक है। देखिए ऐसा, तो इसमें पाव इंच आपका बढ़ जाएगा, ध्यान रखिएगा।
जितना ये ज़्यादा उभार होगा, यहाँ पे जितना गड्ढा होगा, उसके हिसाब से ऐसा करके मापेंगे तो ये बढ़ जाएगा। तो इसी के हिसाब से अगर फ्रंट में ओपन है तो ऐसा मापना है, अगर फ्रंट में ओपन नहीं है तो आप इसको डायरेक्ट ऐसा माप सकते हैं। तो इतना आपको रखना है। अब कटिंग में कैसे आपको इसको लेना है वो मैं आगे बताऊंगा। लंबाई में समझा देते हैं आपको। जैसे हमने यहाँ से यहाँ मापा 9 इंच, ठीक है, तो कटिंग में आपको क्या करना है, आधा इंच से लेकर पौना इंच बढ़ा देना है मार्जिन के लिए। लेकिन ये नॉर्मल ब्लाउज हुआ, कटोरी कट या प्रिंस कट हुआ तो, लेकिन फोर टक्स है तो आपको सीधा इसको एक इंच बढ़ाना है, यानी 9 इंच है तो आप इसको 10 इंच कर लेंगे, ठीक है, फोर टक्स में, क्योंकि चारों डॉट जब लगाएंगे तो उसमें कपड़ा खींच के ऊपर आता है पफ बनने के लिए, तो उसमें क्या होता है, ये लंबाई कम होता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। हाँ, लेकिन अगर वही कटोरी वाले हैं या प्रिंस कट है तो पौना इंच आप ले सकते हैं एक्स्ट्रा, आधा इंच से पौना इंच। वो अलग-अलग महिला के ऊपर होता है कि उनकी बॉडी कैसा है, फैटी है या नॉन फैटी है, उसके हिसाब से डिपेंड करता है, ठीक है। तो आपको ये ऐसा मापना है और ये ऐसा मापना है। मेन खेल जो था यहाँ से यहाँ तक कैसे कैसे कौन से कौन से ब्लाउज में आती है वो चीज़ मैंने समझा दिया। अब नेक भी समझा दिया कि आपको कैसे मापना है। एक गर्दन होता है तो गर्दन से एक डेढ़ इंच नीचे होना चाहिए बोट नेक में, ठीक है। और जो नॉर्मल होता है वो इस तरीके से मापना है। अब एक चीज़ और समझना है, जो ब्रेस्ट होता है वो यहाँ से यहाँ तक होता है। अगर आप ऐसा नापेंगे ऐसा तो ये हमारा ब्रेस्ट का भाग होता है, ठीक है, ये समझ रहे, ये हमारा ब्रेस्ट का भाग होता है। तो आपका गला जो सिंपल महिला होती है, जो अपना ज़्यादा बोल्ड ब्लाउज नहीं पहनना चाहती हैं, उन लोगों को ऐसा मापना है। और ये जो जहाँ पे आता है ब्रेस्ट का लास्ट भाग, उससे ऊपर ही नेक रखना है, यानी आपका ज़्यादा से ज़्यादा आप रखेंगे उसमें नेक तो साढ़े सात इंच रखेंगे, इससे ज़्यादा आप नहीं रखेंगे। फ्रंट की नेक की बात कर रहा हूँ, बैक नेक डीप की बात नहीं कर रहा हूँ, फ्रंट नेक डीप की बात कर रहा हूँ। तो इस हिसाब से नापना है। लेकिन जिनको बोल्ड ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा नीचे तक गला चाहिए, जो मॉडल ब्लाउज होता है या लहंगे की ब्लाउज होता है, उस सब में नौ इंच तक भी रहता है नेक की डीप, ठीक है। ऐसे में नौ इंच, यानी ऐसे मापेंगे तो नौ इंच, और सीधा मापेंगे तो Blouse cutting में ऐसा सीधा आ जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा नौ इंच। ये चीज़ आपको क्लियर हो गया, समझ में आ गया कि आपको इसको कैसे निकालना है और इसको कैसे निकालना है, इसको लिख कर रखना है। अब इसके अलावा भी तरीका है, लेकिन ये तरीका जो है 40 साइज से ऊपर आपको काम नहीं आएगा, 40 साइज के अंदर काम आएगा। जैसे समझा देते हैं हम आपको, अगर आपने ऐसा मापा, फुल ब्रेस्ट को मापा आपने ऐसा, और इसमें आया 36 इंच, ठीक है, तो 36 इंच को 4 से भाग देना है, यानी चार से डिवाइड करना है चौथा भाग, यानी छत्तीस है तो छत्तीस के आधा कितना आएगा, चौथा भाग नौ इंच आएगा, नौ चौक छत्तीस, तो नौ इंच आएगा। तो उसी हिसाब से आप इसको ऐसे में ले सकते हैं, यानी छत्तीस साइज है तो नौ इंच हो गया, अड़तीस है तो सवा नौ इंच हो गया, अगर चालीस है तो साढ़े नौ इंच हो गया। इस हिसाब से आपको लेना है। तो बयालीस साइज तक आप जो है इस हिसाब से चौथे भाग के हिसाब से ले सकते हैं, लेकिन बयालीस से ऊपर जाने के बाद आप ये फार्मूला यूज नहीं कर सकते। क्यों कि हाइट जो होती है महिलाएं की, वो हाइट तो उतना ही होती है, तो ये जो डिसाइड होता है वो हाइट के हिसाब से ही डिसाइड होता है, ठीक है। हाइट सब महिला के उतना ही है, तो इसके मतलब ये नहीं है कि पचास साइज आ गया तो पचास का हम चौथा भाग ले लेंगे तो ये वाला उतना नीचे चला जाएगा, तो ये जो है ये नीचे तो नहीं जाएगा, ये लगभग इतना ही इर्द गिर्द घूमते रहेगा, ठीक है। तो ये तरीका है आपको ब्रेस्ट पॉइंट निकालने का। मैंने जो मेन मेन फार्मूला है पूरा परफेक्ट वो फार्मूला आपको मैं समझा दिया हूँ। बाकी हम आगे क्लास में समझेंगे। आज की क्लास बस इतना ही है, और आप लोगों को समझ में आया तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, हमें फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि इस वीडियो से मैं सीख रहा हूँ और अच्छे से समझ में मुझे आ रहा है, ताकि हमें भी पता चले कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा है और आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ सीख रहे हैं। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।